एक जबरदस्त excel ट्रिक जिसके थ्रू आप कमा सकते हैं सत्रह सौ बत्तीस रुपए, मतलब one thousand seven hundred and thirty two rupees हर एक घंटे के प्रोजेक्ट के एज अ सेकंड सैलरी। मतलब महीने में करीबन करीबन पचपन हजार रुपए आप कमा सकते हैं एज अ सेकंड सैलरी। अब ये काम क्या है और कैसे होगा विद एन एक्सरसाइज फाइल, और एक काम आपको बिना किसी कंपटीशन के कैसे मिलेगा, इस वीडियो में डिटेल में हम लोग समझने वाले हैं। हाय, मैं हूं Lokesh Lalwani और पिछले बारह सालों में मैं एक लाख लोगों से ज्यादा को excel के ऊपर ट्रेन कर चुका हूं और सैकड़ों excel के फ्रीलांसिंग प्रोजेक्ट कर चुका हूं और साथ ही में मैं इस excel बुक का ऑथर भी हूं। चलिए डिटेल में समझते हैं कि ये काम आपको कैसे मिलेगा और आप सेकंड सैलरी कैसे अर्न कर पाएंगे। आगे बढ़ने से पहले आपके साथ में एक प्राउड मोमेंट शेयर करना चाहता हूं जो मुझे एक्चुअल में आपके सपोर्ट से मिला है। हमने रिसेंटली फाइव लाख सब्सक्राइबर का मार्क क्रॉस किया है अपने इस चैनल पे और उस वजह से thank you so very much दिल से हर एक सब्सक्राइबर को मेरी तरफ से। और हां, साथ ही में उससे बड़ी अचीवमेंट ये है कि सैकड़ों लोग आज के टाइम पे excel के थ्रू फ्रीलांसिंग करके सेकंड सैलरी अर्न कर रहे हैं तीस हजार से साठ हजार रुपए के बीच में इन वीडियोस को देखकर। So that is even more proud moment for us. अगर आपने अभी तक एक्शन नहीं लिया, आप मेरी वीडियोस देखते हैं तो अभी भी बहुत देर नहीं हुई है। अभी हम ईयर के बीच में हैं, अभी आपके पास छह सात महीने पड़े हैं, आप एक्शन लेकर सेकंड सैलरी अर्न कर सकते हैं। So watch this video till the end. चलिए अब समझ लेते हैं कि कैसे आप अर्न कर पाएंगे one thousand seven hundred and thirty two rupees हर एक घंटे के प्रोजेक्ट के। बेस्ट पार्ट यह है कि इसमें हजारों की तादाद में प्रोजेक्ट्स अवेलेबल हैं। तो अगर आप कहीं पर जॉब करते हैं, जॉबलेस हैं, स्टूडेंट हैं या किसी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो दिन में एक घंटा निकाल कर ये काम कर सकते हैं और महीने का अराउंड पचपन हजार रुपए मतलब फिफ्टी फाइव थाउजेंड रुपीज तक as a second salary earn कर सकते हैं। देखते हैं कि क्या क्या चीजें हम इस वीडियो के अंदर कवर करने वाले हैं। सबसे पहली चीज मैं आपको दिखाऊंगा पेमेंट प्रूफ। उसके लिए हम लोग फाइवर पे जाएंगे और रिलेटेड गिग देखेंगे। सेकंड चीज मैं आपको बताऊंगा कि काम प्रैक्टिकली कैसे होगा। इसके लिए मैंने एक एक्सरसाइज फाइल बनाई है जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। ये वीडियो देखने के बाद आप उसको डाउनलोड करके प्रैक्टिस भी कर सकते हैं। एंड थर्ड चीज मैं आपको बताऊंगा कि ये काम बिना किसी कंपटीशन के आपको कैसे मिलेगा। हर एक चीज में मेहनत जरूर करनी पड़ेगी आपको, उससे आप जी नहीं चुरा सकते। ठीक है, चलिए सबसे पहले चलते हैं और देखते हैं पेमेंट प्रूफ। ऑल राइट, तो आ चुके हैं हम फाइवर के ऊपर। यहां पर मैंने ऑलरेडी एक गिग खोला हुआ है जिसके अंदर आप देखेंगे कि क्या काम की बात हो रही है और कितने पैसे चार्ज कर रहे हैं। ये कहते हैं I will find differences in two similar Excel sheets. यही एग्जैक्टली काम है और इसके अंदर काम बहुत सारा अवेलेबल है। ऑलराइट, दो excel शीट आपको क्लाइंट से मिलेंगी जिसके अंदर डेटा बहुत ज्यादा हो सकता है, आठ हजार, दस हजार, बीस हजार रो तक का भी डेटा हो सकता है। और आपका काम यह होगा कि इन दोनों को कंपेयर कैसे करना है। मैं यहां पर आपको मैनुअली कंपैरिजन की बात नहीं कर रहा, कुछ ऐसी ट्रिक बताऊंगा जो कि क्लाइंट को जनरली नहीं पता होती, जिसका यूज करके आप अर्न कर पाएंगे सेकंड सैलरी। अब कितना कमा रहे हैं वो भी देख लेते हैं। जो इनका बेसिक पैकेज है जिसके अंदर वो बोलते हैं कि ये काम मैं तीन दिन में करके दूंगा, उसके वो चार्ज करते हैं सत्रह सौ बत्तीस रुपए, सेवनटीन हंड्रेड थर्टी टू रुपए। यही अगर हम उनके स्टैंडर्ड पैकेज की बात करें, उसमें सिर्फ ये हो जाता है कि वो कम टाइम में काम डिलीवर करेंगे, जिसके वो ऑलमोस्ट डबल चार्ज कर रहे हैं पच्चीस सौ अट्ठानवे रुपए, मतलब डबल नहीं डेढ़ गुना चार्ज कर रहे हैं, करीबन करीबन छब्बीस सौ रुपए। और प्रीमियम पैकेज की अगर हम बात देखें तो यहां पर एक दिन में डिलीवर करने का वो ऑलमोस्ट डबल चार्ज कर रहे हैं, मतलब thirty four hundred sixty four rupees. Clear हो गया? तो कमाई तो इसके अंदर अच्छी है, लेकिन जब तक आपको ट्रिक नहीं पता आपको बहुत ज्यादा टाइम स्पेंड करना पड़ेगा। जितना ज्यादा टाइम स्पेंड करोगे उतना बाकी काम आप कम कर पाओगे और इवेंचुअली आपकी इनकम कम होगी। तो ट्रिक जो बताने वाला हूं वो समझना, अगर आपको excel नहीं भी आता तो भी ये काम कर पाओगे ये वीडियो देखकर। ऑलराइट, चलो अब हम चलते हैं एक्सरसाइज File के ऊपर। इस File का लिंक ऑलरेडी मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। इसके अंदर अगर हम डेटा देखें तो करीबन करीबन दस हजार रोज का डेटा है। तो ये दो शीट है जो कि हमें क्लाइंट से मिली है। शीट वन है जो डेटाबेस सिस्टम से हमें मिला है और शीट टू है जो मैनुअली पंच्ड डेटा होता है। क्लाइंट को ये लगता है कि इन दोनों में कहीं ना कहीं डिफरेंसेस हैं, उसको मिले होंगे डिफरेंसेस एक दो, तो चाहता है कि आप as an expert in Excel आप क्या करो, इन दोनों में से डिफरेंसेस को हाईलाइट करके क्लाइंट को दो। अब दस हजार रोज का डेटा को आपको हाईलाइट करना है, दोनों शीट के डिफरेंसेस। अगर आपको ट्रिक नहीं पता, मैनुअली करने जाओगे तो तीन चार पांच दिन लग सकते हैं और इसमें गलतियां भी बहुत हो सकती हैं। ऑलराइट, तो हम लोग ऐसी ट्रिक को फॉलो करेंगे जिससे काम एक्चुअल में कुछ मिनट्स में हो सके। ऑलराइट, चलिए अब हमें करना क्या है वो हम समझ लेते हैं। But before we move into, यहां तक अगर चीजें क्लियर हो रही हैं, आपको वीडियो समझ में आ रहा है, नॉलेज मिल रही है, तो अभी इस वीडियो को लाइक कर दीजिए and thank you so very much दिल से फॉर that. ऑलराइट, चलिए अभी काम होगा कैसे ये ले, देख लेते हैं। सबसे पहले आप डेटा देखोगे तो कहीं ना कहीं ये सेल्स का डेटा मुझे लग रहा है, जैसे यहाँ पे रो आईडी गिवन है, ऑर्डर आईडी गिवन है, ऑर्डर्स डेट है, शिप डेट है, शिप मोड है, कस्टमर नेम है, आईडी है, सेगमेंट है। थोड़ा सा आगे भी जाकर देख लेते हैं और यहाँ पर सेल्स वैल्यूज भी गिवन है, डिस्काउंट, क्वांटिटी, प्रॉफिट सब कुछ गिवन है। और यही चीज अगर हम दूसरी वाली शीट में जाते हैं तो यहां पर भी गिवन है। हमेशा जब भी आपको शीट्स में अप डाउन जाना हो तो कंट्रोल पेज अप करने से प्रीवियस शीट में जाते हैं, कंट्रोल पेज डाउन करने से नेक्स्ट शीट में जाते हैं। अगर आप एक excel एक्सपर्ट बनना चाहते हो तो ट्राई करो जितने ज्यादा शॉर्टकट हो सके उतना यूज करने के, जल्दी काम होता है। अब इनमें डिफरेंसेस तो हैं क्लाइंट के हिसाब से, वो हमें हाईलाइट करने हैं। कभी भी excel के अंदर आपके पास ऐसी रिक्वायरमेंट आए जिसमें आपको सेल्स को हाईलाइट करना हो based on a certain condition, तो उसको हम बोलते हैं कंडीशनल फॉर्मेटिंग। मतलब हाईलाइट करना क्या मतलब हो गया, फॉर्मेट करना, लेकिन based on a certain condition उसको हम बोलते हैं कंडीशनल फॉर्मेटिंग। और ये excel का बहुत ही पावरफुल फीचर है।
इसको बस हमें स्मार्टली यूज करना है, वो मैं आपको बता ही रहा हूं कैसे यूज करना है। ऑलराइट, तो सबसे पहले हम लोग क्या करने वाले हैं, पूरे डेटा को सिलेक्शन करेंगे। उसके लिए हम प्रेस करेंगे कंट्रोल ए ताकि डेटा पूरा सेलेक्ट हो जाए, और कंट्रोल बैक स्पेस में क्लिक करूंगा ताकि वो मेरा जो व्यू है सबसे ऊपर की तरफ आ जाए। पहली चीज मैंने ये कर दी। अब मुझे कंपेयर करने के लिए, जैसे मैंने आपको बताया कि कंडीशनल फॉर्मेटिंग क्या होती है, तो अब हम कंडीशनल फॉर्मेटिंग का यूज करने वाले हैं। तो होम के अंदर हम जाएंगे कंडीशनल फॉर्मेटिंग के ऊपर, और यहां पर बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं। रेलेवेंट इनमें से कोई भी नहीं है क्योंकि हमें अपना एक रूल बनाना पड़ेगा। रूल का मतलब है एक फॉर्मूला लिखना पड़ेगा। डोंट वरी, अगर आप एक excel यूजर नहीं हो तो घबराना नहीं कि बहुत कॉम्प्लेक्स फॉर्मूला होने वाला है। बहुत सिंपल सी चीज है, सिर्फ हमें दो सेल्स को कंपेयर करना है। तो हम क्लिक करेंगे, करेंगे न्यू रूल के ऊपर, और यहां पर भी हम चूज करेंगे use a formula to determine which cell to format. मतलब एक ऐसा फॉर्मूला हम लोग लिखेंगे जो कि क्या कौन से सेल को फॉर्मेट करना है वो फाइंड आउट करेगा। मतलब मेन चीज जो है इसकी। तो सबसे पहले हम यहां पे क्लिक करेंगे और फॉर्मूला जो स्टार्ट होता है excel के अंदर वो होता है इक्वल टू से। ऑलराइट, तो इक्वल टू का साइन आ गया और सबसे पहले हम जो सबसे पहला सेल है उसको सेलेक्ट कर देंगे, मतलब ए वन सेल को। जब भी किसी भी डायलॉग बॉक्स के अंदर आप कोई भी सेल को रेफर करते हो तो बाय डिफॉल्ट वहां पर डॉलर साइंस आ जाते हैं। अगर आप एक excel यूजर हो तो आपको पता है ये फ्रीजिंग का मतलब होता है डॉलर साइन, राइट। बट हमें फ्रीज नहीं करना। अगर हम फ्रीज कर देंगे यहाँ पर डॉलर साइन लगे रह जाएंगे तो वो सिर्फ एक ही सेल को देखेगा, बाकी डेटा को नहीं देखेगा। तो हम क्या करने वाले हैं, यहां से डॉलर साइंस हटा देते हैं। सबसे पहले ये वाला हटा दिया और उसके बाद ये वाला हटा दिया। एफ फोर की प्रेस करने से भी हट जाते हैं। दूसरी चीज हमें क्या करनी है, हमें बोलना है कि पहला जो सेल है if it is not equal to, not equal to कैसे लिखते हैं, less than greater than together, साथ में अगर होते हैं इसका मतलब नॉट इक्वल टू होता है। अगर A one is not equal to दूसरी शीट के पहला सेल मतलब ए वन, अगेन मैं यहां से डॉलर साइन हटा दूंगा। देखो घबराना नहीं, बहुत सिंपल सी चीज है, मैं सिर्फ दो सेल्स को कंपेयर कर रहा हूं, दोनों शीट के पहले वाले सेल को कंपेयर कर रहा हूं। अब क्वेश्चन आपका ये आएगा कि सिर्फ एक सेल को कंपेयर करने से क्या होगा, हमारे पास तो दस हजार रोज का डेटा है, बट हमने फ्रीजिंग नहीं करी। इसका मतलब ये है जो हमने सिलेक्शन पूरे डेटा को दी थी तो ऑटोमेटिकली पूरे डेटा के ऊपर ये वन बाय वन अप्लाई होता जाएगा। तो अगर ये नॉट इक्वल टू है तो ये फॉर्मेट करे, और यही तो हमें करना है, हाईलाइट करना है उन सेल्स को जो कि एक्चुअल में डिफरेंट है। तो हम क्लिक करेंगे फॉर्मेट के ऊपर और यहां पे मैं चूज कर लेता हूं कोई भी कलर, फिल के अंदर मैं चूज कर लेता हूं सपोज येलो और ओके कर देता हूं, अगेन ओके कर देता हूं, तो आप देखोगे सेल्स हाईलाइट हो चुके हैं। यहां पर हम देख लेते हैं, सपोज ये वाला सेल है और ये सेल है हमारा एफ नाइन, राइट, जिसकी वैल्यू है B H one one seven one zero. तो दूसरी शीट में एफ नाइन हाँ, ये F9 है। अगर आपको देखना है तो आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हो, नेम बॉक्स में F9 click करो, प्रेस करो एंटर, और उसके बाद आप F9 पे पहुंच जाओगे। तो क्या वैल्यूज में डिफरेंस है? B H one one seven one one वहां पर है वन जीरो, देखो ये फर्क है। दूसरा, यहां पर अगर आप नाम देखें तो ये जो पीट क्रिज है यहां पर भी एक्चुअल में अलग है, यहां पर Z जो Z है वो मिसिंग है। सिमिलरली और भी वैल्यूज देखते हैं, कैलिफोर्निया, तो कैलिफोर्निया हमारा के सेवन के अंदर, हम यहां पे लिखते हैं के सेवन, वहां तक जाते हैं, देखते हैं कि क्या लिखा है। नो, ये प्रॉपरली कैलिफोर्निया नहीं लिखा हुआ है, इसका मतलब डिफरेंस है। क्या यहां पर राइट साइड में भी कुछ प्रॉब्लम्स हैं, देख लेते हैं। हाँ, वैल्यूज देखो, यहां पर भी कुछ राइट साइड में प्रॉब्लम है, मैं नीचे जाके भी देख रहा हूं। तो सब जगह जहां जहां पे डिफरेंसेस हैं दोनों शीट्स के अंदर, वहां पर देखो वैल्यूज हाईलाइट हो गई है। That is the best part. दस हजार रोज के डेटा में भी एक्चुअल में विद इन फ्यू सेकंड्स इसने हाईलाइट करके हमें दे दिया। क्लियर हो गया? और अगर यही रूल हम दूसरी शीट पे भी लगा देंगे तो वहां पर भी हाईलाइट हो जाएगा। ये भी आप कर सकते हो अगर आपको इसको और ईजी बनाना है। बट मैं इसको यहीं तक रखता हूं क्योंकि पर्पस था आपको एक चीज समझाना कि कैसे आप इस फीचर का यूज कर सकते हो, कैसे ट्रिक कर सकते हो, अप्लाई कर सकते हो। और ये काम जब आप अपने क्लाइंट को सबमिट करोगे तो आपको मिलेंगे सत्रह सौ बत्तीस रुपए, one thousand seven hundred and thirty two rupees हर एक घंटे के प्रोजेक्ट के, हर एक पर्टिकुलर प्रोजेक्ट के। दस हजार रोज का डेटा विद इन फ्यू सेकंड्स आपने कर लिया। जब करोगे तो हो सकता है आपको टाइम लगे इनिशियली, बट होपफुली आपको ये ट्रिक समझ में आ गई। और इसी चीज के क्लाइंट आपको पैसे देता है क्योंकि उसको अपना टाइम बचाना है और आप जैसे एक्सपर्ट से काम करवा के वो बाकी चीजों पे कॉन्सेंट्रेट करके वहां से अर्निंग करता है। क्लियर हो गया? यहां तक अगर क्लियर हो चुका है तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लो अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। नीचे सब्सक्राइब का बटन है, साथ में बेल आइकन है, दोनों अभी आप प्रेस कर दो ताकि मेरे हर एक नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। And I can challenge you also कि कोई भी मेरा वीडियो आप पूरे चैनल में उठा के देख लो, आपको भरपूर वैल्यू उसके अंदर मिलने वाली है। ऑलराइट, चलिए अब बढ़ते हैं हम अपने थर्ड पार्ट के ऊपर कि ये काम आपको बिना किसी कंपटीशन के कैसे मिलेगा। मैं हमेशा आपको बोलता हूं कि जितनी भी मेजर फ्रीलांसिंग वेबसाइट्स हैं वहां पर अपना अकाउंट जरूर बनाइए। Fiverr dot com, Upwork dot com, people per hour dot com, freelancer dot com. Competition है, लेकिन जब आप डटे रहेंगे वहां पर तो आपको काम जरूर मिलेगा। रिसेंटली मैंने बहुत सारी पॉडकास्ट करी है बहुत सारे फ्रीलांसर्स के साथ अपने इस चैनल के ऊपर। आप देखिए उन्होंने करियर अपना यहीं से स्टार्ट किया था और कई लोगों ने रिसेंटली भी स्टार्ट किया। तो ऐसा नहीं है कि काम नहीं मिलेगा, काम जरूर मिलेगा। क्लियर? अगर आपको बिना किसी कंपटीशन के स्टार्ट करना है तो दो ऐसे प्लेटफॉर्म है जहां से आप स्टार्ट कर सकते हो। सबसे पहला है teacher on dot com.
ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पर आपको असाइनमेंट्स मिलते हैं। हाँ, यहाँ पे कुछ कॉइन्स आपको स्पेंड करने पड़ते हैं, बट आपको लीड बहुत अच्छी मिलती है। क्लियर हुआ? दूसरा एक जो प्लेटफॉर्म है ये है लिंक्डइन प्लेटफॉर्म। आपको पता होना चाहिए कि ये एक प्रोफेशनल्स का प्लेटफॉर्म है। यहां पर आपको रीच करना पड़ेगा प्रोफेशनल्स को और अपनी सर्विसेज बतानी पड़ेगी। किस तरह की सर्विसेज, कि भाई आप excel में अच्छे हैं और इस इस तरह का काम आप excel में कर सकते हैं उनके लिए। और जब आप 20, 30, 40 लोगों को अप्रोच करेंगे तो डेफिनेटली आपको काम मिलना स्टार्ट हो जाएगा। तो ये दो तरीके हैं बिना किसी कंपटीशन के आपको काम लेने के लिए, बट मेहनत इसके अंदर जरूर लगेगी। एक चीज मैं आप और बता देता हूं कि आप कितना मेहनत करेंगे, कितना काम करेंगे तो कितना आप अर्न कर पाएंगे एज अ सेकंड सैलरी। अगर आप एज अ पार्ट टाइमर काम करते हैं, यानी कि अगर आप कहीं पर स्टूडेंट हैं या जॉब करते हैं या जॉबलेस हैं या किसी गवर्नमेंट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं और दिन में एक घंटा निकालते हैं तो एक घंटे के आप अर्न करते हैं सत्रह सौ बत्तीस रुपए। ऑलराइट, अगर आप हफ्ते के अंदर छह के छह दिन में एक एक घंटा भी डिवोट करते हैं तो छह घंटे वो हो गए। और अगर आप वीकेंड पे, संडे पे अगर आप दो घंटे देते हैं तो टोटल आठ घंटे अगर आप प्रोवाइड करते हैं, देते हैं इस काम को हर एक हफ्ते में, तो आप कमा सकते हैं करीबन करीबन चौदह हजार रुपए हर हफ्ता, which comes to fifty five thousand rupees हर महीना एज अ सेकंड सैलरी। अगर आपके पास अभी भी बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, डाउट है कि क्लाइंट को कैसे अप्रोच करें, कैसे नेगोशिएट करें, कैसे टर्म्स डिस्कस करें, कैसे काम को समझें, कैसे काम डिलीवर करें, कैसे क्लाइंट खुश होगा, क्या क्लाइंट आपको बार-बार काम देगा, क्या-क्या करना पड़ेगा उन सब चीजों के लिए, तो ये सारे क्वेश्चंस डिटेल में मैं एक फ्री मास्टर क्लास में आंसर करने वाला हूं, क्योंकि ये फ्री मास्टर क्लास मैं आपके लिए रख रहा हूं। ऑनलाइन होने वाली है फ्री मास्टर क्लास, जिसके अंदर जब आप ज्वाइन करते हैं तो मैं आपको स्टेप बाय स्टेप समझाता हूं कि कैसे आप सेकंड सैलरी अर्न कर पाएंगे, और साथ में और भी कुछ सैंपल प्रोजेक्ट्स मैं आपको करके दिखाता हूं विद एन एक्सरसाइज फाइल, ताकि आपको समझ आ सके और डीपली कि कैसे आप सेकंड सैलरी अर्न कर सकते हैं। और हाँ, इस फ्री मास्टर क्लास को ज्वाइन करने पे मैं आपको बोनस देता हूं अपनी best selling e book Excel freelancing के ऊपर वर्थ रुपीज फिफ्टीन हंड्रेड, बट आपको मिलती है बिल्कुल फ्री जब आप ये फ्री मास्टर क्लास ज्वाइन करते हैं। इस फ्री मास्टर क्लास का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन, बायो और फर्स्ट कमेंट में गिवन है। आप जाकर क्लिक करिए, साइन अप करिए, मुझे वहां मिलिए और समझिए डिटेल में कि कैसे आप सेकंड सैलरी अर्न कर सकते हैं। So do not wait, click on the link below और मैं आपका इस फ्री मास्टर क्लास में वेट कर रहा हूं।